वीडियो को शुरू करने से पहले मैं सबसे पहले बता दूं कि किसी भी तरीके की financial advice नहीं है। हमने Bitinning चैनल पे जब से हमने वीडियोस बनाना शुरू करें आज तक कोई financial advice नहीं दी है और ये वीडियो भी financial advice नहीं है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, हम यहाँ पे जो कैप्चर कर रहे हैं वो कर रहे हैं कि एक बहुत ही फेमस एक you know asset management company है जो कि यूएस की है, जिसका नाम है आर्क इन्वेस्ट, जिसकी सीईओ और फाउंडर है cathie wood. करीब 50 बिलियन यूएस डॉलर का एसेट अंडर मैनेजमेंट है। ये जो फंड है ये basically time to time reports निकालता है। आर्क इन्वेस्ट इसलिए फेमस है कि ये डिसरप्टिव बड़ी जो यूनिक इंडस्ट्रीज हैं, जो अपकमिंग इंडस्ट्रीज हैं, ये करता है। जो रिस्क भी होता है, दस बिलियन एसेट अंडर मैनेजमेंट था 2021 में, जो कि 2022 में 15 टू 16 बिलियन यूएस डॉलर रह गया था। ये one of those early companies है जिसने बिटकॉइन के अंदर इन्वेस्ट किया था। cathie wood जो इसकी सीईओ है उसने 2013 के आसपास बिटकॉइन में विश्वास दिखाया था। तो यहाँ पे मैं ये कहना चाहूँगा कि यहाँ पे ये मेरी किसी तरीके की पर्सनल प्रेडिक्शन नहीं है, लेकिन क्योंकि आज हम रिपोर्ट को कवर करने जा रहे हैं और रिपोर्ट के अंदर कहीं ना कहीं बिटकॉइन की क्या वर्थ होगी और उसके पीछे क्या बैकिंग है, ये 2020, 2030 के अंदर क्या बिटकॉइन की वर्थ होगी, उसकी पूरी एक एनालिसिस और एक रिसर्च और एक उसका एक वर्किंग करके दिखाई है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। आपको ज़रूरी नहीं है कि ये रिपोर्ट देखने के बाद आपको फोमो फील करना चाहिए और आपको बिटकॉइन में इन्वेस्ट करना चाहिए। बिटकॉइन में हमेशा आपको एक नई एसेट क्लास है, आपको उतना ही इन्वेस्ट करना चाहिए जितना आप सारे अपने एक्सपेंडिचर, सारे खर्चे, सारे इमरजेंसी फंड्स, सब चीज़ें करने के बाद आप थोड़ा सा इसमें एक्सपोजर ले सकते हो। ये एक नई एसेट क्लास है, लेकिन सिर्फ इसलिए इस एसेट क्लास के अंदर इन्वेस्ट करना कि मैं रातों रात करोड़पति बन जाऊंगा या किसी की financial advice पे आप इसमें लगाते हो, तो ये बिल्कुल सही नहीं है। ना ही आपको ऐसा करना चाहिए और ना ही हम किसी तरीके की आपको यहाँ financial advice देते हैं। हमारा काम है एजुकेट करना और एजुकेशन में जो तरह तरह की जो रिपोर्ट्स हैं, एनालिसिस हैं, टेक्नोलॉजी की अंडरस्टैंडिंग है, वही इस चैनल का ऑब्जेक्टिव है, राइट। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो अगर आप देखें तो यहाँ पे आर्क इन्वेस्ट ने अभी एक रिसेंटली एक रिपोर्ट निकाली है और रिपोर्ट सिर्फ केवल बिटकॉइन पे नहीं है, उसने यहाँ पे जो बिग आइडियाज़ हैं ऑफ 2023 में कौन से वो बड़े आइडियाज़ हैं, कौन से वो नई चीज़ें हैं, नई इंडस्ट्रीज़ हैं जो आने वाले टाइम में डिसरप्ट करेंगे, उन्होंने पूरी एक रिपोर्ट यहाँ पे पब्लिश करी है। सिर्फ और सिर्फ ये बिटकॉइन पे नहीं है, ये आप देख सकते हो इसकी हेडलाइन भी है, big idea 2023 innovation is taking off. तो बेसिकली ये कंपनी फेमस है, ये एसेट मैनेजमेंट, ये जो You know fund managers हैं, जो इसके जो इस फंड का जो रोल है वो इस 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 फंड हाउस का बेसिकली ऑब्जेक्टिव ये है कि जो इनोवेशंस हैं, जो इनोवेटिव आइडियाज़ हैं, जो आने वाले टाइम में जो दुनिया को you know disrupt करेंगे, बदलेंगे, ये जो फंड है जनरली उसमें इन्वेस्ट करता है, राइट। तो इसकी जो अगर आप देखो इसकी जो सीईओ है वो कैथी डडी वुड, cathie wood है, ये इनकी फोटोग्राफ है और you know ये इसकी सीईओ भी है आर्क इन्वेस्ट की। अगर आर्क इन्वेस्ट की बात करें तो आप यह देख सकते हो कि जो डिसरप्टिव आइडियाज़ हैं जैसे क्रिप्टो एसेट्स, क्रिप्टो करेंसीज, उसके अलावा भी जो डिसरप्टिव आइडियाज़ हैं उसके अंदर ये जनरली इन्वेस्ट करते हैं, राइट। सो वाई इनोवेशन, और आप ये बेसिकली इनका इनका रोल यही है कि जो बड़े-बड़ी जो आइडियाज़ हैं, जो आने वाले टाइम के बड़े आइडियाज़ हैं, उसके अंदर ये इन्वेस्ट करते हैं, राइट। अब इन्होंने एक रिपोर्ट पब्लिश करी, रिपोर्ट बहुत बड़ी है लेकिन हमारा एक सौ तिरपन पेजेस की रिपोर्ट है, लेकिन ऑब्वियसली हम किस में इंटरेस्टेड है, हम इंटरेस्टेड हैं पब्लिक ब्लॉकचेन्स में, बिटकॉइन में, कि उसके बारे में ये रिपोर्ट क्या कहती है। जनरली ये रिपोर्ट साल के साल में एक बार आती है, तो इस रिपोर्ट के अंदर लेट्स अंडरस्टैंड कि क्या है। इस रिपोर्ट के अंदर ये बोला गया कि काफ़ी सारी जो इंडस्ट्रीज़ हैं, राइट। अगर मैं चलिए मैं आपको पेज नंबर एक पे ले चलता हूँ, तो उसमें बताता हूँ कि इनके हिसाब से artificial intelligence, digital consumers, digital wallets, public blockchains, bitcoin, smart contracts, precision therapies, molecular molecular diagnostic, electric vehicles, autonomous ride hails, आप देख सकते हो रोबोटिक्स, ऑर्बिटल एरोस्पेस, ये सारी इंडस्ट्रीज़ को लेके ये लोग बुलिश हैं। तो इन सारी इंडस्ट्रीज़ की डिटेल में इन्होंने निकाला है। आपको भी ये रिपोर्ट अगर पढ़नी तो मैं डिस्क्रिप्शन पे ये लिंक डाल दूंगा, आप डिटेल में बाकी सारी इंडस्ट्रीज़ को भी स्टडी कर सकते हो। हमारे इंटरेस्ट की इंडस्ट्री है ब्लॉकचेन, तो यहाँ पे पब्लिक ब्लॉकचेन्स के बारे में बात करी और यहाँ पे इन्होंने बताया कि किस तरीके से कंटेजियन जो एफ टी एक्स का जो डाउनफॉल हुआ, जो you know three A C capital और वो लूना का, ये सारे इन्होंने यहाँ पे टाइमलाइंस दी हैं। टाइमलाइंस के साथ बताया कि जैन में क्या हुआ, फेब में क्या हुआ और कौन से कौन से महीने में कौन कौन से इवेंट्स हुए। तो यहाँ पे इसकी शुरुआत ये बताते हैं बताते हैं कि इस कंटेजियन की वजह से जो आपस में जो चीज़ें कनेक्टेड थी, कोई एक सी फाई दूसरे सी फाई पे डिपेंडेंट था, एक सी फाई ने दूसरे सी फाई को लोन दे रखा था, one point five trillion US dollar जो है वो वाइप आउट हो गए मार्केट के अंदर से, राइट। उसके बाद यहाँ पे आगे चलते हैं तो यहाँ पे बिटकॉइन के बारे में बात करिए। अगर आप देखो तो यहाँ पे लिखा है कि मॉनेटरी रेवोल्यूशन और bitcoin long term opportunity strengthening के इसका रीज़न क्या है कि चार बिलियन लोग जो हैं वो अथॉरिटेरियन रिजीम में रहते हैं, जैसे कि जहाँ पे you know एक अथॉरिटी अथॉरिटेरियन रिजीम का मतलब होता है कि जो वहाँ पे एक सिंगल लीडर है, डेमोक्रेसी प्रिवेल नहीं करती जिन देशों में, वो ऐसे चार बिलियन लोग हैं जो जो अथॉरिटेरियन रिजीम्स के अंडर रहते हैं, राइट।
जहाँ पे दो बिलियन लोग हैं जो इन डबल डिजिट में जहाँ इन्फ्लेशन है जिन कंट्रीज़ में। तो out of eight billion population छः बिलियन, चार बिलियन अथॉरिटेरियन रिजीम जैसे कि China, you know North Korea, और आपका दो बिलियन जो है आपके जहाँ पे जिन कंट्रीज़ के अंदर डबल डिजिट में इन्फ्लेशन है, एक बिलियन लोग हैं जहाँ जो ट्रेडिशनल पेमेंट ट्रांसफ़र एप्लीकेशंस को यूज़ नहीं कर सकते, और एक बिलियन लोग हैं जो रेमिटेंस पे ही डिपेंड करते हैं। तो यहाँ पे बिटकॉइन के कुछ नंबर दिए हैं। बिटकॉइन की सक्सेस की वजह बताई कि bitcoin is censorship resistant, bitcoin is inflation resistant, bitcoin is seizure resistant, bitcoin is auditable and transparent. यहाँ पे कुछ डेटा दिया है जो कि बहुत इंटरेस्टिंग है। यहाँ पे बताया कि बिटकॉइन के ऊपर टोटल 105 ट्रिलियन, बिलियन नहीं बोल रहा हूँ, trillion, 105 trillion US dollar transfer हो चुका है बिटकॉइन के नेटवर्क पे जब से बिटकॉइन बना है। सिर्फ दो 2022 में अकेले 38.7 ट्रिलियन यूएस डॉलर ट्रांसफर हुआ बिटकॉइन पे। टोटल ट्रांजैक्शन काउंट अगर देखें तो 791 मिलियन जो है वो ट्रांजैक्शंस हो चुकी है, number of transaction. Total address जो है वो 1100 मिलियन एड्रेस हो चुके हैं, जो कि अकेले 2022 में 150 मिलियन था। Address with with a balance के मिनिमम यू नो बैलेंस, तो उसमें 43 million you know US dollar, 23 million addresses हैं जहाँ पे कुछ बैलेंस है, बिटकॉइन है, राइट। अकेले 2021 में this was 3.75 million add हुए। और माइनर्स का जो रेवेन्यू है 2022 में इट वाज 10 बिलियन, जो कि क्यूमुलेटिव अगर देखें तो 48 बिलियन था, राइट। यहाँ पे कुछ डीफाई वगैरह की बात करिए, मैं उस पर इतना फोकस नहीं करूँगा क्योंकि हमारा फोकस इस टाइम बिटकॉइन है। वेब थ्री की बात करिए, हम बिटकॉइन पे चलते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है। अगर आप इस अगर आप इस स्लाइड को देखो तो इस स्लाइड के अंदर आप क्या देख रहे हो? इस स्लाइड के अंदर आप देख रहे हो कि जो टोटल बिटकॉइन का जो टोटल एड्रेसेबल मार्केट क्या है, मतलब मैं उसको बाद में समझाता हूँ आपको। यहाँ पे आप देखो कि जो बाकी एसेट्स हैं दुनिया भर में, जहाँ पे जो as a store of value use होते हैं, तो उनका साइज क्या है। जैसे कि ग्लोबल रियल एस्टेट 280 ट्रिलियन की है टोटल, ग्लोबल डेट 123 ट्रिलियन का है, you know जो टोटल मार्केट है ग्लोबल डेट की। ग्लोबल एम टू जो मनी सप्लाई है उसका 98 ट्रिलियन का मनी सप्लाई है ग्लोबल। ग्लोबल इक्विटीज जो शेयर्स होते हैं, स्टॉक्स होते हैं, वो 97 ट्रिलियन यू नो का साइज है उसका। गोल्ड गोल्ड का बारह बारह ट्रिलियन इसका मार्केट साइज है। उसके कंपैरिजन में अगर देखें तो क्रिप्टो सिर्फ one trillion you know one trillion का मार्केट है इस टाइम। तो ये जो रिपोर्ट है ये ये प्रेडिक्ट कर रही है कि आने वाले टाइम में जो क्रिप्टो है वो अकेला 20 ट्रिलियन यूएस डॉलर की मार्केट कैप होगी, और जो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो करीब 5 ट्रिलियन यूएस डॉलर का उसका मार्केट कैप होगा। तो आप सोच सकते हो कि in comparison to all the other you know asset classes कितना छोटा है क्रिप्टो, कहाँ 280 ट्रिलियन, अगर हम इसको ऐड कर लें मोटा मोटा 100, 200, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, पाँच सौ दस, मतलब पाँच सौ बीस ट्रिलियन के सामने, पाँच सौ बीस ट्रिलियन यूएस डॉलर के सामने एक ट्रिलियन यूएस डॉलर है क्रिप्टो का साइज, जो कि ये प्रेडिक्ट कर रही है ये रिपोर्ट के 2030 तक ये एटलीस्ट 25x हो जाएगा, 25 ट्रिलियन यूएस डॉलर का क्रिप्टो का मार्केट कैप होगा, राइट। ये रिपोर्ट प्रेडिक्ट कर रही है। कैसे प्रेडिक्ट कर रही है उसको हम आगे और कवर करेंगे। बिटकॉइन के बारे में इन्होंने और डिटेल में बात करी। यहाँ पे ये कह रहे हैं कि बिटकॉइन की जो बेयर मार्केट है, वो ये जो इस टाइम जो बे, बेयर मार्केट थी, ये सब ये फिफ्थ लार्जेस्ट और सेकंड लॉन्गेस्ट, मतलब ये पांचवी सबसे बड़ी ड्रॉ डाउन था, मतलब कि इन टर्म्स ऑफ करेक्शन और, और, और इन टर्म्स ऑफ लेंथ ये दूसरी सबसे बड़, सबसे लंबा बेयर मार्केट था, राइट। तो यहाँ पे यहाँ बताया गया कि कैसे you know जनवरी जून 2011 के अंदर इकतीस डॉलर था प्राइस, और जो कि नवंबर 2011 में दो, दो डॉलर रह गया, 93.7% का ड्रॉ डाउन था, इतना नीचे आया। एक बार ऐसा ही नवंबर 2013 में भी हुआ था, वहाँ पे 87% का ड्रॉ डाउन आया था, 1200 डॉलर से 150 डॉलर पहुँच गया था। ऐसी दिसंबर 2017 में 20,000 डॉलर से 3,000 डॉलर, 84% का ड्रॉ डाउन था, और नवंबर 2021 में 69,000 यूएस डॉलर से 15,797, which is close to 76.7% का ड्रॉ डाउन था, राइट। तो ये कोई नई बात नहीं है बिटकॉइन में पहले, बट ये सबसे लंबा था और सेकंड सबसे लंबा था और पांचवा सबसे बड़ा था, राइट। यहाँ पे इस बात को मेंशन किया है। अब यहाँ पे इस बात को भी मेंशन किया है कि बिटकॉइन की अगर in comparison to other asset class की बात करें जो एग्जिस्ट करती है, और उनके अगर हम रिटर्न्स को कंपेयर करें बिटकॉइन से, तो क्या कंपैरिजन है। तो ग्लोबल इक्विटीज़ ने क्या रिटर्न दिया है? एवरेज तीन साल में ग्लोबल इक्विटीज़ ने दस परसेंट का रिटर्न दिया, चार साल में दस परसेंट और पाँच साल में छः परसेंट का। ग्लोबल डेट डेढ़ परसेंट, डेढ़ percent, one point four percent. Gold ने तीन साल में ढाई, टू पॉइंट फोर परसेंट, चार, चार साल में टू पॉइंट फाइव परसेंट, पाँच साल में टू पॉइंट टू परसेंट, और वहीं बिटकॉइन ने जो रिटर्न दिया है वो डेढ़ सौ परसेंट तीन साल में, चार साल में एक सौ सतासी परसेंट और पाँच साल में दो सौ बहत्तर परसेंट का रिटर्न दिया है, राइट। तो यहाँ से पता लगता है कि अगर आप और अदर एसेट क्लासेस से अगर बिटकॉइन को कंपेयर करें तो ईयरली बहुत रिटर्न है in comparison to other asset classes, right. अगर हम इसकी बात करें कि बिटकॉइन का जो फंडामेंटल्स हैं, बिटकॉइन की प्राइसिंग पे अगर आप बिटकॉइन को आंक रहे हो, उसका उसको वैल्यू कर रहे हो, वो करेक्ट नहीं है। Pricing is not the right way to gauge Bitcoin. The other parameters should be seen. You know, if you are seeing the fundamentally how strong Bitcoin is becoming. Market cap में अगर देखो 2017 में 58 बिलियन यूएस डॉलर का मार्केट कैप था, आज के डेट में 400 बिलियन के आसपास का मार्केट कैप है। इनफैक्ट ये एक ट्रिलियन हो गया था किसी एक समय, बट हम करंट देखें तो भी ये बढ़ा हुआ है।
कॉस्ट पर बीटीसी मतलब बिटकॉइन को माइन करने की जो कॉस्ट रफली आती है वो अगर दिसंबर 2017 में चौंतीस सौ डॉलर थी, आज वो बीस हज़ार डॉलर है। हैश रेट देखें बारह एग्जा हैश you know था, आज के डेट में two hundred and sixty two, ये तीन सौ टच कर गया था, राइट, हैश रेट। तो हैश रेट आप आप देख सकते हो कि कितना ज़्यादा बढ़ गया है हैश रेट से। हैश रेट का मतलब होता है सीधा सीधा बिटकॉइन कितना सिक्योर हो गया है। सप्लाई ऑफ बीटीसी जिसमें एक साल से मूव नहीं करी, तो ये 44% थी सप्लाई जो हॉडलर्स बढ़ गए, अब 66.5% लोग हैं जहां बिटकॉइन मूव ही नहीं कर रहा है। Bitcoin with non zero balance पहले सिर्फ 24 मिलियन थे, आगे डेट में 43.5 million. Long term hodler supply like तो उसमें भी आज के डेट में 71% लोग हैं जो लॉन्ग टर्म हॉडल करके बैठे हैं। लाइटनिंग कैपेसिटी ज़ीरो थी 2017 में, आज देखिए 4700 BTCs हैं जो कमिट हुए हैं लाइटनिंग नेटवर्क के लिए। तो ये यहाँ से पता लगता है और ये पैरामीटर बड़ा इंपॉर्टेंट है to understand that if the things are going, इनमें से चार पैरामीटर्स भी अगर लोअर साइड पे होते या दो हज़ार सत्रह अट्ठारह के कंपैरिजन, तो that was a sign of worry. But with every year things are improving on the fundamental side. अगर हम बिटकॉइन की कैपिटुलेशन देखें, 2022 वाकई बहुत बुरा था, 68% जो एड्रेसेस थे वो लॉस में थे, राइट। सो ये यहाँ पे बता रहे हैं। बिटकॉइन हॉडलर्स की जो लॉन्ग टर्म फोकस से पता लगता है कि जो लॉन्ग टर्म हॉडलर्स हैं वो बढ़ रहे हैं, तो प्राइस डाउन गई है लेकिन लॉन्ग टर्म होल्डर सप्लाई बढ़ रही है, राइट। अगर हम देखें तो ट्रांसपेरेंसी बढ़ रही है, काफ़ी सारी एक्सचेंजेस ने प्रूफ ऑफ रिजर्व पब्लिश किया, उसमें उसके यहाँ पे डेट्स दी गई हैं, बाइनेंस ने, बायबिट ने, कॉइनबेस ने, क्रैकन ने यहाँ पे डेट्स को पब्लिश किया है। बिटकॉइन का हैश रेट जो बिटकॉइन बिटकॉइन का हैश रेट बेसिकली एक, एक किले की दीवार की तरह है जो उस किले को सिक्योर बनाता है। जितना मोटा मोटी ये दीवार होगी, जितना मुश्किल इस दीवार को गिराना होगा, उतना ही सुरक्षित अंदर रहते हुए लोग होंगे। तो बिटकॉइन का जो दीवार है वो उसका हैश रेट होती है, जितनी ज़्यादा ये होगी उतना ही मुश्किल है बिटकॉइन के नेटवर्क को अटैक करना। तो आज की डेट में अगर आप देखो हर महीने हर साल हैश रेट बढ़ता चला जा रहा है, राइट। ये 260 इनफैक्ट 300 एग्जा हैश भी पहुंच गया था ये, राइट। तो बिटकॉइन का hash rate is is phenomenal, मतलब it is growing with every passing है। यहाँ पे एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, you know जब भी कभी कहीं पेट्रोलियम या डीजल की ऑयल की माइनिंग होती है, राइट, ऑयल की माइनिंग के साथ you know gas निकलती है नीचे से, राइट। तो मीथेन गैस जो है वो निकलती है।
तो इस इस गैस को जला दिया जाता है क्योंकि अदरवाइज़ ये बहुत ज़्यादा you know जो एनवायरनमेंट होता है उस वहाँ पे ऊपर जाके ये जमा हो जाती है और जो एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर है उसको बढ़ाती है, राइट। तो अब ये देखो कि 265 billion cubic metre of natural gas waste होती है हर साल, हर साल दो सौ पैंसठ billion cubic metre gas waste होती है। टोटल जितना बिटकॉइन की इस टाइम जो सब, जो हैश रेट है उसको उस हैश रेट को, को जो, जो इस टाइम टोटल जो बिटकॉइन की माइनिंग में यूज हो रहा है हैश रेट, सिर्फ 25 बिलियन क्यूबिक मीटर गैस जला के इतना हैश रेट जनरेट हुआ किया जा सकता है, आप सोचो। तो ये अगर बिटकॉइन के जो फ्लेयर्ड गैस है जो वेस्ट जा रही है जिसका कोई यूज़ नहीं है, राइट, उसको यूज़ में लाके बिटकॉइन माइनिंग में उसका इस्तेमाल किया जा सकता है। तो ये इस तरीके से रिपोर्ट बताई जा रही है। आने वाले टाइम में काफ़ी सारे माइनर्स जो हैं वो जो ये जो गैस वेस्ट हो रही है और जो कंट्रीज़ है उनके लिए एक रेवेन्यू का एक अलग मॉडल होगा। और हर देश में जहाँ पे भी पेट्रोलियम की या माइनिंग होती है, जैसे कि सऊदी हो गया, रशिया हो गया, ये इसका फ़ायदा उठाने वाले हैं क्योंकि जब वहाँ पे फ्लेयर्ड गैस निकलती है, फ्लेयर्ड गैस जो जल रही है जिसका कोई यूज़ नहीं है, कोई रेवेन्यू नहीं है, उस वो रेवेन्यू उनको माइनर से आना शुरू हो जाएगा। तो ये है। उसके बाद काफ़ी सारी कंपनीज का इंटरेस्ट बढ़ता चला जा रहा है बिटकॉइन के अंदर। ब्लैक रॉक आया, ब्लैक रॉक इन्होंने कॉइनबेस के साथ पार्टनरशिप करी। उसके बाद बी एन वाई मेलन आया, राइट, इन्होंने crypto cust, asset custody platform launch किया। अ, इसके बाद बी एन वाई मेलन का बिटकॉइन को financial सर्विसेज में भी यूज़ करने का इरादा है। ईगल ब्रुक एडवाइजर्स इसमें एंटर किए, फिडेलिटी इसमें एंटर किया और माइक्रो स्ट्रेटजी और ये सब तो हैं ही, लेकिन ये बहुत बड़े बड़े ग्रुप हैं, black rock, B N Y Mellon, Fidelity. हाँ, उसके बाद ये अ, सबसे इम्पोर्टेंट स्लाइड है। इस स्लाइड के अंदर बेसिकली क्या है कि अ, इस रिपोर्ट के अंदर ये कैप्चर करने की कोशिश की गई कि 2030 के अंदर, मतलब इकतीस बारह दो हज़ार तीस तक क्या प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि बिटकॉइन कितने का हो सकता है, उसकी वर्थ क्या हो सकती है। इस रिपोर्ट के अंदर इसकी एक एनालिसिस करने की कोशिश की गई, राइट। तो इन्होंने उसका एक बेयर केस टारगेट पकड़ा और एक बुल केस टारगेट पकड़ा, right. Bear case, bull case. तो जो बेयर केस है, बेयर केस की इन्होंने अब वर्किंग दी है। तो इन्होंने जैसे ये पकड़ा कि कॉर्पोरेट, कॉर्पोरेट ट्रेजरी आज की डेट में पूरी दुनिया में कितनी है, रेमिटेंस एसेट्स कितने हैं, टोटल उसका मार्केट साइज क्या है, ग्लोबल रेमिटेंस वॉल्यूम का, नेशनल स्टेट ट्रेजरी का साइज क्या है, इमर्जिंग मार्केट करेंसी का टाइम क्या है, right, M two base outside of top four, economic settlement network क्या है, उसका टाइम क्या है, मतलब US bank settlement volume, seizure resistant asset, global H N H N W I wealth कितनी है, institutional investment you know TAM, institutional investment का टाइम कितना है, और डिजिटल गोल्ड जो जो आपका गोल्ड है उसका टाइम कितना है, राइट। तो इन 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 corporate treasury, remittance asset, national asset treasury, इन सब का जो टोटल एड्रेसेबल मार्केट है, जिनका मार्केट साइज है, यहाँ पे बेयर केस में पकड़ा कि इसका जैसे सपोज एक एग्जांपल है, बेयर केस में पकड़ा zero percent, five percent, zero percent, कि इतना परसेंट जो है वो बिटकॉइन को अलोकेट हो जाता है। सपोज इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट का, सीजर रेजिस्टेंट एसेट का, गोल्ड का ट्वेंटी परसेंट अगर बिटकॉइन ले जाता है, रेमिटेंस एसेट में पाँच परसेंट अगर ये बेयर मार्केट में ले जाता है, तो इकतीस दिसंबर 2030 तक bitcoin can touch a price of two lakh fifty eight thousand US dollar. ये बेयर केस है। uh, उसके बाद बेस केस अगर पकड़ें, एक you know in between a bull case and a bear case, और अगर उसमें इसमें ढाई परसेंट, इसमें टेन परसेंट, यहाँ पे बेस केस में एलोकेशन थोड़ी बढ़ा दी है, अगर वो एलोकेशन पकड़ें तो bitcoin can touch six lakh eighty two thousand eight hundred US dollar, right. And अगर 2030 का बुल केस पकड़ें, मतलब एक्सट्रीमली बुलिश, जिसमें five percent corporate treasury, remittance asset twenty five percent, ten percent emerging market currency, fifty percent digital gold, और इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट, तो 2030 में बहुत बुल केस अगर देखें तो ये आर्क इन्वेस्टमेंट का कहना है कि bitcoin can touch 1.48 million US dollar. Obviously this is like an extreme bullish hopium kind of a scenario, but on the even on the lower side, if, if they are saying, uh, that in 7 years time Bitcoin can touch two lakh fifty eight thousand, uh, five hundred US dollar, right? So ये इसकी इसकी स्टडी और इसकी understanding, uh, you know is something that, uh, you know you can just relate to के सारी डिफरेंट, uh, जो एसेट्स हैं, सारे डिफरेंट जो, uh, अगर आप देखो तो मैंने ऊपर भी मार्केट ऊपर भी दिखाया था कि 530 ट्रिलियन यूएस डॉलर का मार्क, यहाँ पे देखिए global asset, global debt, M two, global equities, ये 510 ट्रिलियन यूएस डॉलर का है। 510 ट्रिलियन यूएस डॉलर में अगर इनका थोड़ा-थोड़ा भी अगर बिटकॉइन की तरफ परसेंटेज एलोकेट होती है अगले 7 सालों में, तो यहाँ पे भी they are predicting you know that this crypto market could be twenty, twenty trillion and 5 trillion का स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स uh, का साइज हो सकता है। सो, ये थी आर्क इन्वेस्टमेंट की रिपोर्ट। uh, I am sure आपको ये रिपोर्ट कैसी लगी। ये रिपोर्ट किसी भी तरीके की, क्योंकि रिपोर्ट एक you know American investment fund की रिपोर्ट है जो कि रिस्की एसेट्स में सिर्फ एक्सपोजर लेता है, तो उनकी ये रिपोर्ट है और ये रिपोर्ट किसी भी तरीके की financial advice नहीं है। लेकिन अ, बहुत सारे लोग हैं जो यू नो उसका बिटकॉइन का रियल पोटेंशियल क्या है वो कोई नहीं जानता, टू बी ऑनेस्ट। हर उसका आकलन कर रहा है हर कोई, और आकलन बहुत इंडिविजुअल लोग भी करते हैं, उसकी हम यहाँ चर्चा भी नहीं करते, ना हम कभी इस बात को प्रिडिक्ट करते हैं, क्योंकि ये एक रिपोर्ट आई थी, इसके अंदर किस तरीके से उन्होंने यू नो चीज़ों को प्रिडिक्ट किया है going forward in future. So that was the whole purpose of sharing that report. But all in all what I can say is seven years is a huge time. मतलब आज आप दो हज़ार बाईस में हो, दो हज़ार, दो हज़ार तेईस में हो, दो हज़ार, दो हज़ार तीस का मतलब है सेवन ईयर्स, पूरे सात साल। सात साल के अंदर बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारी डेवलपमेंट्स होंगी, बहुत सारी यू नो चीज़ें होंगी जो आज हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। हो सकता है रिपोर्ट सही हो, हो सकता है रिपोर्ट सही हो ना हो, यू नो, तो कुछ भी हो सकता है फ्यूचर में। इसीलिए आपको हमेशा से ये बोला गया है कि बिटकॉइन एक नई इमर्जिंग एसेट क्लास, एक नई डिजिटल कमोडिटी है। जैसे आप और कमोडिटीज़ में एक्सपोजर लेते हैं, अपने सारे लायबिलिटी, सारे खर्चे, अपने इमरजेंसी फंड, बिना कोई लोन लिए, जो आपकी डिस्पोजेबल इनकम है उसका एक छोटा सा अगर आप एक्सपोजर इसमें लेते हैं तो this you can add it into your asset class. That is the whole objective of, of, of saying it. Price को देख के अगर आप इन्वेस्ट करोगे या आपके होपियम आ जाएगा तो then that entirely depends upon your risk appetite. But the ideal way is not this. Ideal way is to do it on a regular basis, especially when there are uh, downfalls, when there is a correction in the market, right? So yeah, this is not a financial <laughs> advice once again. Uh, I hope that you uh, like the video. अगर वीडियो पसंद आया प्लीज़ लाइक करेगा, कमेंट करेगा, और फिर से मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। और अगर आप चाहते हैं टाइम टू टाइम ऐसी जितनी भी अपकमिंग रिपोर्ट्स हैं इन्हें कवर करते रहें, तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, right? With this thought, thank you very much.